Good morning students. Today day Thursday date 31 December 2020 class 5th chapter number 45 आपके चैप्टर का नेम है एंडलेस एंड एंड का मतलब क्या होता है? अंत, जहाँ पे खत्म होता है, अंतहीन अंत। Read the description and write the answer हमें डिस्क्रिप्शन रीड करके उसके आंसर लिखने हैं। आपको इस चैप्टर करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, ये जितने भी डिस्क्रिप्शन रीड करके जब इसका आंसर लिखेंगे तो हर किसी वर्ड के पीछे ई एन डी एंड तो पक्का ही आएगा। वैसे ही इसका चैप्टर का नाम, इसलिए तो इसका चैप्टर का नाम क्या है? एंडलेस एंड देखिए फ़र्स्ट हम रीड करते हैं add one letter to the word end to make a word meaning to repair ऐसा वर्ड जिसके पीछे ई एन डी एंड तो आता ही है, उसके अंदर हमें क्या करना है? जोड़ना है, एक अक्षर, एक शब्द में एक अक्षर जोड़ना है, जिसका मीनिंग बताना है रिपेयर का। क्या मीनिंग है? मेंड मेंड क्या होता है? मुरम्मत करना। देखो पीछे ई एन डी एंड लिखा हुआ है मेंड इसका मतलब होता है मुरम्मत करना। जैसे जब कोई शूज़ टूट जाए तो उसकी मुरम्मत करवाते हैं कॉबलर के पास जाके। वैसे ही जैसे कोई कपड़ा फट जाए, किसी कपड़े में छेद हो जाए तो हम रफू करवाते हैं तो उसे बोलते हैं मेंड मुरम्मत करना। नेक्स्ट देखिए add one letter to the word end to make a word meaning to forward अब हमने एक लेटर ऐड करना है और मीनिंग बताना है फॉरवर्ड का। फॉरवर्ड का मीनिंग क्या होता है? आगे बढ़ाना। तो इसका इसका क्या है? सेंड सेंड मतलब होता है भेजना। अगर हम वर्ड मीनिंग करें तो फॉरवर्ड का क्या होगा? सेंड देखो इसके पीछे ई एन डी एंड आ गया। नेक्स्ट देखिए ऐड टू लेटर्स इसके अंदर हमने अभी दो अक्षर जोड़ने हैं। Make a word meaning the current style और फ़ैशन करंट क्या होता है? वर्तमान, जो समय अभी चल रहा होता है स्टाइल फ़ैशन जैसे day by day fashion change होता रहता है नई नई चीज़ें आती रहती हैं तो उसे क्या बोलते हैं? ट्रेंड नेक्स्ट देखिए add two letters to the word meaning the act of combining और मिक्सिंग अब इसके अंदर टू लेटर्स हमें ऐड करने हैं, जिसका मतलब बताना है कंबाइनिंग और मिक्सिंग कंबाइनिंग मतलब मिलाना मिक्सिंग करना मतलब मिश्रण। तो जैसे मिक्सी के अंदर हम मसाला करते हैं मिक्स करते हैं तो उसे क्या बोलते हैं? ब्लेंड ब्लेंडिंग करते हैं ना, उसे बोलते हैं ब्लेंड जैसे हम किसी भी मसाले को मिक्स करते हैं, उसे बोलते हैं blend add three letters to the word अब इसमें तो वन था, इसमें भी वन था, इसमें टू लेटर्स ऐड करने थे, यहाँ पे भी टू लेटर्स अब इसमें थ्री लेटर्स ऐड करने हैं। ऐसा जिसका मीनिंग क्या बताना है? ए पर्सन you trust जिस पे आप विश्वास कर सको, भरोसा कर सको, वो कौन होता है? फ्रेंड एक फ्रेंड ऐसा होता है, साथी होता है, जिस पे हम भरोसा कर सकते हैं। Add three letters to the word इसमें भी थ्री लेटर्स ऐड करने हैं, जिसका मीनिंग बताना है। टू प्रोटेक्ट फ्रॉम अटैक और डेंजर क्या करना है? हमले प्रोटेक्ट मतलब होता है बचाना। किससे बचाना? अटैक होने से और डेंजर से। मतलब हमले या खतरे से बचाने के लिए हम ऐसा क्या मीनिंग यूज़ करेंगे? डिफेंड डिफेंड का मीनिंग क्या होता है? बचाव, बचाना।
नेक्स्ट देखिए add three letters to the word end to make a word meaning to cause of displeasure और एंगर अब इसमें कितने वर्ड ऐड करने हैं? थ्री लेटर्स ऐड करने हैं। और किसके लिए? इसका मीनिंग बताना हमें टू कॉज डिसप्लेजर और एंगर मतलब नाराज़गी या गुस्सा पैदा करना। इसका मतलब होता है नाराज़गी या गुस्सा पैदा करना। इसके लिए हम क्या मीनिंग लिख सकते हैं? ऑफेंड मतलब ऑफेंड का मतलब क्या होता है? बढ़ाना। जब हम गुस्सा आता है तो ज़्यादा गुस्सा जब आता है तो ज़्यादा गुस्सा आ रहा है उसे बोलते हैं अफेंड बढ़ाना, किसी भी चीज़ को बढ़ाना उसे अफेंड बोला जाता है। Add three letters to the word and to make a word meaning to enlarge enlarge मतलब क्या होता है? बड़ा करना जैसे। एनलार्ज का मतलब ऐसा एक शब्द का अर्थ हमें बना हमें बनाना है, ऐसा शब्द जिसके अंदर थ्री लेटर्स ऐड करने हैं, जिसका मीनिंग क्या होता है? विस्तार। विस्तार मतलब होता है बड़ा करना। और नेक्स्ट देखिए इसका मीनिंग क्या लिख सकते हैं हम? एक्सटेंड एक्सटेंड का मतलब क्या होता है? बढ़ाना। एक्सटेंड का मतलब होता है बढ़ाना। नेक्स्ट देखिए add four letters to the word and to make a word meaning four letters आपको अब इसमें जोड़ने हैं। पहले थ्री चल रहे थे, अब फोर है। फोर एड जिसका मीनिंग निकलेगा to give a false impression और टू ब्लफ क्या मतलब है इसका? मतलब फॉल्स इंप्रेशन मतलब गलत सोचना, किसी के बारे में गलत सोचना और उसको बहकावे में या झांसे में झांसे में लेना। और उस वर्ड को क्या बोलते हैं? प्रिटेंड प्रिटेंड मतलब होता है दिखावा करना, बहाना करना। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे अगर आपको टीचर क्लास में पढ़ा रही है समटाइम्स कई बच्चे क्या करते हैं शो करते हैं कि हम पढ़ रहे हैं बट उनका पढ़ाई में ध्यान नहीं हो रहा बट वो दिखावा कर रहे होते हैं, इसका मतलब वही होता है प्रिटेंड मैंने आपको एग्ज़ाम्पल दिया है प्रिटेंड के मीनिंग के लिए। Add four letters to the word and to make a word meaning to interrupt और defer for a period of a time अब इसमें फोर लेटर्स ऐड करने हैं, जिसके लास्ट पे ई एन डी एंड होगा, जिससे क्या बोलते हैं इंटरप्ट और defer for a period of time period of time मतलब समय की अवधि, समय की अवधि के लिए रोकना, रुकावट और टालना। ठीक है? बांधित मतलब होता है सॉरी इंटरप्ट मतलब होता है बांधना, बांधित, रुकावट या रोकना है। डेफर डेफर का मतलब होता है टालना, रोक देना, उसे क्या बोलते हैं? सस्पेंड जैसे स्कूल में अगर कोई बच्चा मिस्टेक करता है, कोई गलती करता है तो उसे सस्पेंड कर देते हैं। सस्पेंड करने का मतलब उसे कुछ दिनों के लिए स्कूल आने के लिए रोक देते हैं। उसे बोलते हैं सस्पेंड हम दोबारा हम स्पेलिंग्स देख लेते हैं। M E N D mend mend का मतलब क्या होता है? मुरम्मत करना। S C N D send send मतलब होता है भेजना। T R E N D trend trend मतलब होता है जो फ़ैशन में डे बाय डे चेंज होता रहता है नई नई चीज़ें आती रहती हैं, उसे बोलते हैं ट्रेंड ब्लेंड करना मतलब मिक्स मिक्स करना then है फ्रेंड फ्रेंड कौन होता है? दोस्त।
डिफेंड, बचाव, बचाना। उसके बाद है ऑफेंड। ऑफेंड क्या होता है? अपमान। नेक्स्ट देखिए एट नंबर पे क्या है? एक्सटेंड। एक्सटेंड क्या होता है? बढ़ाना। किस, जैसे हम कई बार होता है कोई फ़ंक्शन उसे एक्सटेंड कर देते हैं कि भी आगे बढ़ा दिया, कुछ दूर रख दिया, एक्सटेंड करना। नेक्स्ट है प्रिटेंड, दिखावा करना। नेक्स्ट है सस्पेंड, रोकना, रोक देना या आगे टालना। ठीक है, thank you, have a nice day.